Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी फायर मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, फायर मैनेजमेंट के अंदर क्या-क्या पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं उनके बारे में आपको बताऊंगी। फायर मैनेजमेंट सिस्टम अगर हम रखते हैं तो क्या हमें उससे क्या बेनिफिट मिलेंगे इसके बारे में बताऊंगी। उससे हम फायर सेफ्टी कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगी। तो पूरा फायर मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ। इसके अंदर सारी चीज़ें इंक्लूड हो जाएंगी जो भी हम प्रिवेंशन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो देखिए फायर मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है। फायर मैनेजमेंट सिस्टम एक ऐसा कंप्लीट स्ट्रक्चर है, ऐसी कंप्लीट साइकिल है जो कि पूरा फायर मैनेजमेंट इसके अंदर आ जाता है। फिर चाहे वो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड क्यों ना हो, एक्सटिंग्विशर से रिलेटेड क्यों ना हो, और जितने भी प्रिवेंशंस हैं उनसे रिलेटेड क्यों ना हो, ठीक है। तो हम इसका स्टेप बाय स्टेप ही तो बनाएंगे ना, ऐसा तो नहीं कि चलो अब ये वा-, ये इंडस्ट्री है इसमें एक्सटिंग्विशर लगा दो, कहीं भी एक्सटिंग्विशर लगा दिया, कहीं भी स्प्रिंकलर लगा दिया, कहीं भी हाइड्रेंट पॉइंट लगा दिया, ऐसा तो नहीं है ना। हाइड्रेंट पॉइंट क्या होगा, जहाँ लगाया जाता है वहीं तो लगाया जाएगा ना, ऐसा तो नहीं है हमने कहीं भी बीच में गार्डन में लगा दिया, ऐसा नहीं होगा ना। तो मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर यही सारी चीज़ें बताई जाती है कि कौन सी चीज़ कब लगाई जाती है, कैसे लगाई जाती है और क्यों लगाई जाती है, ठीक है। तो मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर जितने भी अपन प्रिवेंशन के लिए पॉइंट्स लेते हैं वो सारे इसके अंदर आते हैं। फिर चाहे वो फायर अलार्म डिटेक्टर क्यों ना हो, स्मोक डिटेक्टर क्यों ना हो, फायर अलार्म क्यों ना हो, ये सारी चीज़ें एक मैनेजमेंट के तरीके से लगाई जाती हैं, ठीक है। फिर आप जो भी फायर सेफ्टी के लिए मैनेजमेंट सिस्टम जो भी रखते हैं अपना बिल्डिंग के लिए, साइट के लिए, तो उसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन भी इंक्लूड रहता है। ऑन साइट इमरजेंसी पॉइंट क्या बनाए हैं आपने, ठीक है, असेंबली पॉइंट आपका किधर बना हुआ है, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक बिल्डिंग स्ट्रक्चर को देख के हम पूरा मैनेज कर सकते हैं कि इस तरीके से ये ये सारे पॉइंट्स रहेंगे। तो फायर, जो फायर मैनेजमेंट सिस्टम है उसके अंदर यही बताया गया है कि जो भी आप कर रहे हैं प्रिवेंशन, सबसे पहले प्रिवेंशन ही तो की जाती है, आग लगने के बाद तो प्रोटेक्शन किया जाता है। तो प्रिवेंशन में जो जो पॉइंट लग रहे हैं उनको कैसे हम स्टेप बाय स्टेप लें, ठीक है। अब मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर क्या-क्या इंक्लूड है, तो देखिए मैनेजमेंट के अंदर एक स्ट्रैटेजी इंक्लूड है। फायर सेफ्टी मैनेजमेंट के अंदर एक स्ट्रैटेजी होना चाहिए किसी भी काम करने के। फिर उसका इवैक्यूएशन प्रोसीजर क्या है, ठीक है। उसके बाद फायर और स्मोक डिटेक्टर स्ट्रैटेजी क्या है, कैसे कंट्रोल करेंगे, कैसे, अ, कहाँ आप लगाएंगे, किस जगह पे लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो भी आपकी फायर फाइटिंग स्ट्रैटेजी क्या है और फायर प्रोटेक्शन स्ट्रैटेजी क्या है, ठीक है। तो इसमें क्या है, सारे पॉइंट्स आपको दे रखे हैं, पांच पॉइंट्स हैं, इसमें सिर्फ इस, आपकी स्ट्रैटेजी बनेगी इन पॉइंट्स पर। सबसे पहले क्या करेंगे आप, जो भी मैनेजमेंट है उसकी क्या स्ट्रैटेजी है, आपने कौन-कौन से पॉइंट रखे हैं। उसके बाद जो भी आप प्रिवेंशन देने के लिए इंस्ट्रूमेंट्स लगा रहे हैं उनके लिए क्या स्ट्रैटेजी है।
कहाँ आप वो इंस्ट्रूमेंट्स लगाएंगे, इक्विपमेंट्स लगाएंगे, कैसे प्रिवेंशन देंगे, फिर फाइटिंग फायर फाइटर्स को कैसे आप तैयार करेंगे, उनको जो आपकी इमरजेंसी टीम जो रहती है वो कैसी प्रिपेयर है और बाकी जो पूरा स्टाफ है वो कैसे ट्रेंड है, ये भी उसके अंदर इंक्लूड होगा। और फिर बाद में प्रोटेक्शन वो कैसे करेंगे, उसकी स्ट्रेटजी आपने उनको क्या सिखा रखी है, वो सारी इसके अंदर आती है। अब देखिए इससे बेनिफिट क्या है, क्या बेनिफिट रहेंगे अगर हम फायर मैनेजमेंट सिस्टम अगर रखते हैं तो। तो देखिए क्या होता है, जो भी फायर मैनेजमेंट सिस्टम सबसे पहले आपने design किया, अब उसको manage करना, उसको हमने plan किया, design किया, manage किया, फिर उसे co-ordinate किया, ठीक है। co-ordinate करने के बाद हम इतने श्योर हो जाने चाहिए बिल्कुल कि जो भी रिस्क है वो वहाँ से एलिमिनेट हो जाएगी और जो भी building occupants है, मतलब जितने भी building में लोग हैं वो भी सेफ़ हैं, उनकी भी safety हमें लेकर चलनी है, ठीक है। एक कंप्लीट फायर मैनेजमेंट तभी कहलाता है जब उसके अंदर सारी लीगल कॉम्प्लायंसेस जो हैं वो भी फॉलो की जा रही हों और जितने भी लोग हैं उनकी लाइफ सेविंग भी की जा रही हो, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, आप सबको पता है, इसके लिए हम प्रिवेंशन करते हैं। प्रिवेंशन के अंदर जितने भी हमारे इक्विपमेंट्स बने हैं फायर सेफ्टी के, वो सारे हम यूज़ करते हैं, ठीक है। पर इसका एक प्रोसीजर होता है, ऐसे ही नहीं कि आपके पास एक्सटिंग्विशर है तो आपने लगा दिया, ऐसा नहीं होता है। इसके लिए क्या करते हैं, हम पहले फायर लोड निकालते हैं। तो वो कैसे निकालते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से फायर लोड का फॉर्मूला बना हुआ है, कंबस्टिबल इन केजीज, मतलब जो भी मटेरियल है जिसमें आग लग सकती है। मान लीजिए आपका एक रूम है, उसके अंदर वुड का मतलब फर्नीचर लगा हुआ है, तो उस फर्नीचर की कितना केजीज हो सकता है आपके अकॉर्डिंग, उसका जितने भी केजीज का है वो लिखना। उसके बाद कैलोफोनिक वैल्यू लिखनी है आपको वुड की, देन उसके बाद एरिया कितना है, उस रूम का एरिया कितना है वो लिख के आप एक रूम का या एक हॉल जो भी है उसका फायर लोड निकाल सकते हैं। अब जब भी जितना भी फायर लोड निकला है उसके हिसाब से एक्सटिंग्विशर design की एक्सटिंग्विशर लगाए जाएंगे कि कितने ज़रूरी हैं। अब एक रूम है, छोटा रूम है, जितना भी एरिया का है उसमें आप एक एक्सटिंग्विशर अगर लगा भी देते हैं तो अब वो एक्सटिंग्विशर कहाँ लगाएंगे, ये भी तो ज़रूरी है ना। अब आप उस रूम में ये देखेंगे सबसे ज़्यादा कंबस्टिबल मटेरियल कौन सा है या कहाँ से इग्निशन जनरेट हो सकता है, मतलब कहाँ से आग पहले लगना शुरू हो सकती है, तो उसके जस्ट पास आप एक्सटिंग्विशर को लगा देंगे, जिससे कि जैसे ही वहाँ से थोड़ा सा भी आग लगना शुरू हो तो आप वहीं की वहीं एक्सटिंग्विशर चला पाएँ। तो इस तरीके से क्या है, फायर मैनेजमेंट के अंदर ये पहला पॉइंट रहता है कि फायर लोड निकाल के हम उस एरिया में एक्सटिंग्विशर लगा सकते हैं और जहाँ भी आग पहले लग सकती है, जहाँ से भी आपको लग रहा है कि यहाँ से आग लग सकती है तो उधर पहले एक्सटिंग्विशर लगाएं, ठीक है। तो फायर मैनेजमेंट सिस्टम का जो भी plan है वो ये है, जितने भी लीगल कंप्लायंसेज हैं इंडस्ट्रीज़ के उन सबको फॉलो करते हुए सेफ्टी के साथ साथ फायर के लिए भी।
लीगल कंप्लायंसेस फायर के यही रहता है, आपने जितनी भी बड़ी बिल्डिंग है उसकी एनओसी ली है या नहीं, उसके बाद आपने जो भी इंडस्ट्री है आपकी उसमें कितने एक्सटिंग्विशर हैं, किस तरीके से आपने लगाए हैं, ये पूरा मैनेजमेंट प्लान और एक डॉक्यूमेंटेशन आपको रखनी होगी। उसके बाद यही सेम रहता है कि जो भी फायर एंड सेफ्टी इंजीनियर है, ऑफिसर है, उसका रेगुलर टेस्टिंग करना, वो जो भी इक्विपमेंट है उनकी टेस्टिंग करना, एक डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर करना जिसकी वज-, जिसका क्या है आपके पास प्रूफ रह सके कि हाँ नहीं ये हमारे यहाँ ये सिस्टम जो अप्लाई किया जाता है, हम रोज़ टेस्टिंग करते हैं, हमारे यहाँ के पीपल्स भी ट्रेंड हैं। तो इस तरीके से आपको क्या जो आप काम कर रहे हैं उसके होने के साथ साथ आपके पास प्रूफ भी तो होना चाहिए ना कि आप ये सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। तो फायर मैनेजमेंट में यही है कि जितने भी अपने प्रिवेंशन से रिलेटेड वर्क हैं उनको हम इम्प्लीमेंट करते हैं, फॉलो करते हैं, तो उसके प्रोसीजर वाइज स्टेप वाइज आपका क्या क्या रहता है, तो उसका यही एक स्टेप है पहला तो कि फायर लोड आपने ये किया। नेक्स्ट उसके आते हैं जितने भी प्रिवेंशन जैसे मॉक ड्रिल आप करा रहे हैं वो आ गया, ट्रेनिंग करा रहे हैं, अपने इक्विपमेंट्स की चेकिंग कर रहे हैं, इंस्पेक्शन कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें फिर उसमें इंक्लूड हो जाती हैं। तो इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, फायर मैनेजमेंट सिस्टम अगर आप इम्प्ली-, अपने अप्लाई करते हैं तो क्या बेनिफिट होगा, रिस्क हम पहले एलिमिनेट कर देंगे और जो भी पीपल वर्क कर रहे हैं उनकी लाइफ सेव भी होंगी। तो क्या होगा, इससे एक्सीडेंट भी कम होंगे और पीपल को हार्म भी नहीं होगा, जितने भी पर्सनस काम कर रहे हैं उनको भी कोई हार्म नहीं होगा। तो ऑल ओवर यही है कि हमें पूरा जो भी रिस्क है वहाँ से, जो भी हैजार्डियस सिचुएशन है उन्हें रिमूव करना है। तो ये तभी हो पाएगा ना जब हम किसी चीज़ को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे। इसमें हीरा आ जाएगा, हीरा क्या रहेगा, हीरा क्या होता है, हैजार्ड आइडेंटिफिकेशन रिस्क असेसमेंट। वो भी अगर हम अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, रोज़ जितनी भी रिस्क आप देख रहे हैं उन सबको ऑब्जर्व करके उसे एलिमिनेट कर सकते हैं। तो फा-, आज ये फायर मैनेजमेंट सिस्टम बताया मैंने आपको, इसके अंदर क्या-क्या पॉइंट्स फॉलो होंगे ये बताया। So thank you.